तो क्या दोस्तों, बात करने वाले India versus Australia world cup final के बारे में। तो अनफॉर्चुनेटली जो है बारह साल का इंतज़ार था ट्रॉफी जीतने का, वो अभी भी यहाँ पे बरकरार रहा है। एंड ये देखा जाए तो सबसे बड़ा एक गोल्डन चांस था, क्योंकि इस बार यहाँ पे होस्ट इंडिया ही था। और 2011 से जो एक ट्रेंड बन चुका था, जो भी टीम यहाँ पे होस्ट करती है world cup वही टीम यहाँ पे जीतती है, ट्रॉफी वही टीम उठाती है। जैसे कि दो हज़ार ग्यारह world cup में यहाँ पे होस्ट इंडिया था और ट्रॉफी इंडिया ही जीती थी। उसके बाद दो हज़ार पंद्रह में यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया होस्ट था और ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे world cup उठाई थी। Then इसके बाद जो दो हज़ार उन्नीस में यहाँ पे इंग्लैंड होस्ट रही थी एंड इंग्लैंड यहाँ पे 2019 में जो world cup जीती थी। तो वही वाला ट्रेंड यहाँ पे बरकरार रखने का बहुत बड़ा एक मौका था इंडिया के पास, कह सकते गोल्डन चांस था जो कि छूट चुका है। एंड हाँ, इसके बाद जो सभी लोगों का यहाँ पे इमोशनल होना जायज़ था, क्योंकि क्रिकेट को यहाँ पे इंडिया के अंदर सभी लोग जो है दिल से फॉलो करते हैं। एंड अब लोग चाह ही रहे थे कि इस बार जो इंडिया world cup जीते और world cup देश से बाहर ना जा पाए। बट हाँ, इमोशंस जो है साइड में रख के ये सोचना पड़ता है हमें कि इस world cup के अंदर टीम जो है बहुत बढ़िया खेले थे, शुरू से लेकर एंड तक जो सभी मैचेस यहाँ पे जीते थे, लेकिन जो final था उसके अंदर हम लोग को हार देखने को मिला, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बहुत बेहतर खेली थी हमसे, इसलिए वो लोग जो यहाँ पे चैंपियनशिप जीतना डिजर्व भी करते हैं। बट इस मौके पे ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि यहाँ पे इंडियन प्लेयर्स को क्रिटिसाइज करेंगे किसका परफॉर्मेंस यहाँ पे इस मैच में सही था, किसका गलत था, या फिर टूर्नामेंट पे कौन यहाँ पे सही किया है गलत किया है, ये सब चीजों के लिए यहाँ पे डिबेट होंगे जो कि होना भी चाहिए। लेकिन ये भी ध्यान में रखना होगा कि ये टीम यहाँ पे पूरी तरीके से डोमिनेट किया है इस world cup के अंदर, और ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के इस हार के बीच का जो यहाँ पे फर्क था वो सिर्फ यही था कि हम लोग यानी कि इंडिया पूरे टूर्नामेंट के अंदर सभी टीमों से यहाँ पे बेहतर खेली है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया final के अंदर हमसे बेहतर खेल गए। बाकी इसके बाद काफी प्लेयर्स के यहाँ पे लाइव रिएक्शन भी आप लोगों ने देखा होगा। सबसे पहले तो यहाँ पे Rohit Sharma जो है ड्रेसिंग रूम के ओर जा रहे थे और उनकी आंखों में यहाँ पे साफ आंसू नजर आ रहे थे, जो कि वो यहाँ पे छुपाने की कोशिश कर रहे थे। और ऐसे ही सभी प्लेयर्स के आंखों में यहाँ पे आंसू थे, जो कि सभी लोग यहाँ पे इमोशंस को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि उन लोगों ने यहाँ पे बहुत ज्यादा मेहनत किया है इस final तक आने के लिए और ट्रॉफी उठाने के लिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो यहाँ पे रिजल्ट था वो हमारे पक्ष में यहाँ पे नहीं आया। बट एक चीज जो यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन कैप्टन पैट कमिंस ने यहाँ पे कहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और वो चीज उन्होंने यहाँ पे करके भी दिखाया है, वो चीज ये है कि world cup final से एक दिन पहले यहाँ पे पैट कमिंस का एक इंटरव्यू हुआ था, उसके अंदर उन्होंने एक बात कही थी कि there is nothing more satisfying than hearing a big crowd go silent and that's the aim for us tomorrow. मतलब कि उनके लिए सबसे ज्यादा यहाँ पे सेटिस्फाइंग चीज ये है कि उनको पता है कि यहाँ पे इंडियन क्राउड जो है final के अंदर ज्यादा होगा और वो चाहेंगे कि उस क्राउड को वो शांत रख सके, जो कि उन्होंने करके भी यहाँ पे दिखाया है। और ये चीज हम लोग जो मैच के अंदर देख भी रहे थे कि जब यहाँ पे ट्रेविस हेड और यहाँ पे मार्नस लबुशेन का एक पार्टनरशिप चल रहा था, तो उस दौरान यहाँ पे क्राउड बिल्कुल शांत हो चुका था। यहाँ पे Virat Kohli ने भी कोशिश किया था कि यहाँ पे क्राउड को थोड़ा सा और जगा सके, लेकिन इंडियन क्राउड की तरफ से उतना ज्यादा सपोर्ट नहीं मिल रहा था। इसका कारण कहीं ना कहीं ये भी था कि यहाँ पे इंडियन बैट्समैन जो है ज्यादा स्कोर नहीं बना पाए थे। स्कोर बोर्ड पे जो टोटल था वो सिर्फ यहाँ पे 240 रन का था। एंड सेकेंड इनिंग के दौरान जो बैटिंग था वो बहुत ज्यादा आसान हो चुका था, क्योंकि अंडर लाइट जब यहाँ पे थोड़ी ठंडी और यहाँ पे ड्यू पड़ता है तो बैटिंग थोड़ा सा आसान होता जाता है, जैसे कि कल के मैच में हम लोगों ने देखा था। वही अगर बात करें यहाँ पे फर्स्ट इनिंग्स के दौरान तो उतना ज्यादा बेहतर बैटिंग नहीं हुआ था। एंड फर्स्ट इनिंग्स के दौरान यहाँ पे बैटिंग सरफेस भी उतना ज्यादा सही नहीं था, मतलब वो एक एडवांटेज यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया को मिल चुका था। एंड ऑफकोर्स थोड़ा सा यहाँ पे बैटिंग स्लो था हमारा, जिस वजह से हम लोग उतना ज्यादा स्कोर जो है बोर्ड पे लगा नहीं पाए। बाकी जो भी था ये एक सिर्फ मैच था, और मैच में यहाँ पे हार जीत होती रहती है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे बुरा लगा वो ये है कि इस world cup में हम लोग जो विराट और रोहित को साथ में देख पाए थे और दोनों ने टीम के लिए बहुत बढ़िया परफॉर्म किया था। लेकिन शायद आने वाले world cup यानी कि 2027 world cup में इन दोनों को शायद यहाँ पे साथ में ना देख पाए या फिर दोनों में से किसी को भी ना देख पाए। बाकी 2027 world cup में अभी भी बहुत ज़्यादा टाइम है तो उस पर कुछ बोल नहीं सकते। बाकी आप लोगों को क्या लगता है यहाँ पे 2027 world cup तो यहाँ पे Virat Kohli या फिर Rohit Sharma टीम में होंगे या नहीं होंगे, आप लोग अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी ये सिर्फ़ एक मैच था जिसका रिज़ल्ट हम लोग के पक्ष में यहाँ पे नहीं मिला, यही समझ के थोड़ा भूलना होगा। लेकिन कुछ भी हो जाए, एक खिलाड़ी की कमी यहाँ पे मुझे महसूस हुई थी और वो थे महेंद्र सिंह धोनी। बाकी आप लोग मुझे बताओ कि आप लोगों को उनकी कमी यहाँ पे महसूस हुई थी या फिर नहीं, एंड वो अगर इस world cup final में होते तो वो क्या करते हैं, आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग अपनी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी इस वीडियो के अंदर कुछ इतना ही था। वीडियो और आपको जरा सा भी पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर वैल्यू तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नए नए अपडेट के साथ, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।